खबर जहांसी से है जहां मेडिकल कॉलेज में दे रात वार्ड में आग लगने से भगदर मच गई आग लगने की सूचना पर पुलीस और फायर बिकेट की गाड या सही जिला प्रसाशन भी मौके पर मौझूद रहे फिलहाल मेडिकल कॉलेज में पूरी तरह से अंधेरा फैला हुआ है दूएं के चलते कुछ भी दिखाई देने में मुश्किल हो रही है जानकारी के मुताबिक शुकरवार राद करीब 11 बजे अचानक से मेडिकल कॉलेज में स्ती रोग प्रस्थुत विभाग में चीट पुकार की साथ लोग अपने नवजात बच्चों को बेट पे से उठा कर भागने लगे लोग का कहना था कि काफी धुआ हो रहा है आग लगी हुई है आपको बता दे कि घटना की सूचना पर ततकाल फायर प्रिकेट और पुलीस टीम को दी गई इस आगजनी की घटना में मशीन और वार्ड में भरती करीब 10 से अधिक नवजात की मौत की सूचना दी जा रही है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है सब्सक्राइब कितने बच्चे अंदर भरती थे क्या बता गया किंद्रा पता चला कितने बच्चों की सब्सक्राइब जो वहां पर मौके पर जो स्टाफ उपस्तित था मेडिकल कॉलिज के नाइसी उँ में जो स्टाफ उपस्तिता उसके द्वारा जो प्रतम दर्श्टिया तत्य आये हैं उसमें लगबग साड़े 10 से 10 पैतालेस के बीच में जो एनाइसी उँ है उसमें दो चरण में एक बाहर की उनिट और एक अंदर की उनिट जो कम क्रिटिकल होते हो बाहर की तरफ रहते हैं जो जादा क्रिटिकल होते हो अंदर की तरफ रहते हैं तो जो अंदर की उनिट है उसमें संभवता शॉर्ट सर्कृट से आग लगी और उसके बाद जो बाह बचाओ कारे जारी है और पूरा समय रहते जो टीम थी वो लोग पहुंच गए थी आग की और रस्क्यू की टीम और उनके द्वारा सभी लोगों को बचा काफी बच्चों को बचा है अभी उसका वो चल रहा है उपचार सभी का जो